हम लोग पहुँचे हैं ग्रीनफील्ड कॉलोनी और यहाँ ये जो परिवार हमारे साथ है, ये पिछले दो दिन से लगातार परेशान है। इनका बेटा कीव में फंसा हुआ है, यूक्रेन और रूस की लड़ाई जारी है और उसके बीच लगातार परिवार के बच्चे की कुशलता के लिए कामना कर रहे हैं और प्रार्थना कर रहे हैं भारत सरकार से कि किसी तरह उस बच्चे को वहाँ से सुरक्षित वापस लाया जाए। जी, क्या नाम आपका?
पूनम प्रसाद नाम है।
जी।
बच्चा
कहाँ है बच्चा, क्या कर रहा है वहाँ पर?
बच्चा एम बी एस करने गया था और वो छः उसकी फ़्लाइट थी तो वो लोग आ गए थे एयरपोर्ट पर। जैसे ट्रेन से उतरे वैसे ही ये धमाका शुरू होने लगा और बच्चे रास्ते में फंस गए और कोई ट्रेन, कोई कुछ मतलब गाड़ी वगैरह कोई जाने के नहीं मिल रहा था। तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कल से, बहुत ज़्यादा।
तो अभी आपका कोई संपर्क नहीं हो पा रहा है उनसे। क्या नाम है बेटे का, नाम क्या है?
मेरा नाम शैलेंद्र प्रसाद है और बेटे का नाम शुभम प्रसाद है और वो डेनिप्रो में डेनिप्रो मेडिकल यूनिवर्सिटी में एमबीबीएस फोर्थ ईयर में है और ये जस्ट यूक्रेन से जो चल रहा है इशू, इसी बीच में जस्ट एम्बेसी से मैसेज आया था। एम्बेसी से क्लियर कट मैसेज नहीं था कि बच्चों को छोड़ना ही है, ज़रूरत ना हो तो ना रुके, इस तरह से कही गई थी। और मेडिकल यूनिवर्सिटी जितनी थी सारों ने कह दिया था कि हम ऑनलाइन क्लासेज नहीं लेंगे, ऑफलाइन ही आपको क्लास लेने हैं। तो बच्चे दुविधा में थे कि हम कैसे उसको छोड़कर निकले, क्योंकि हमारा करियर बर्बाद हो जाएगा। ये क्लियर कट होता कि हम ऑनलाइन क्लास आपको करा देंगे तो बच्चे कितना भी कॉस्ट होता है, जैसे कर्ज लेकर बच्चे जरूर निकल जाते पहले। तो थोड़ी सी
प्रसाद जी, आप आप ये भी समझें, कहीं ना कहीं यूक्रेन भी चाहता है कि जो विदेशी नागरिक उनके देश में हैं वो वहीं बने रहें, ताकि उनकी शील्ड को इस्तेमाल करके वो वो देश जो है वो रूस के हमलों को कहीं कहीं शील्ड कर सके।
यस
जी।
कम कर सकते। एग्जैक्टली आपका कहना सही है, एग्जैक्टली यही हुआ था। और थोड़ा सा इसमें हम लोग भी समझ नहीं पाए और बच्चे बोले थे यहाँ पर कुछ नहीं है, क्योंकि वहाँ पर यूक्रेन के जो गवर्नमेंट है वहाँ के लोगों ने इस रूप से मीडिया में ये फैला दिया था कि ये प्रोपेगेंडा है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। और हठात इसमें ये हो गया, फिर भी हम लोगों ने रिस्क लेकर भाया टर्की और रियाद के थ्रू हम लोगों ने फ़्लाइट बुक कराया था।
बच्चे भी
और वो कल, कल फ्लाइट थी तीन बजे की, डेनिप्रो से इन्होंने बुधवार को ट्रेन से चले थे। कल मॉर्निंग में जैसे ही यहाँ पहुँचे रेलवे स्टेशन पर जो एयरपोर्ट के पास में है, तब तक मॉर्निंग में ही धमाका चालू हो गया और मैसेज आ गया कि फ़्लाइट कैंसिल हो गई है और एयर स्पेस बंद कर दिया गया है। और इन लोगों को तब फिर मैंने, अब हमारे ग्रुप में हैं ये शुभम प्रसाद हैं, आकांक्षा शुक्ला कानपुर से है, लुधियाना से कविता अरोरा है और सृष्टि सिंह वहाँ पर है, छत्तीसगढ़ से हैं, एमपी से। तो ये चारों बच्चे एक साथ में ही हैं। तो इन लोगों से हम लोगों ने पेरेंट ग्रुप बनाया जल्दी से कि कहीं पर कुछ किसी के थ्रू कुछ भी बात हुआ कि एम्बेसी में हम कांटेक्ट कर रहे थे, एम्बेसी से कुछ भी कांटेक्ट नहीं हो पाया। फाइनली एक पेरेंट है, कविता अरोरा की मॉम है, लुधियाना से, उन्होंने एम्बेसी में बात किया तो उन्होंने बोला कि आप बच्चों को बोलो कि एम्बेसी नज़दीक है तो पहले वहाँ पहुँच जाएँ, क्योंकि थोड़ा सा सेफर प्लेस है, वहाँ पर अटैक होने के चांसेस कम रहेंगे। फिर बच्चे वहाँ एम्बेसी पहुँचे, एम्बेसी पहुँचने के बाद में चार घंटा खड़े रहे और उनका नाम तो ले लिए, लिखवा दिया गया, लेकिन वहाँ पर शेल्टर नहीं मिला। बोले कि हमारे पास इतनी क्राउड है, कहीं से कुछ जुगाड़ नहीं हो पा रहा है, हम स्कूल में कोशिश कर रहे हैं। फाइनली उन्होंने चार घंटे बाद बोल दिया कि हम नहीं कुछ कर पा रहे हैं। ये बच्चे फिर अपने ढूँढने लगे कहीं भी ठंड में, इनके पास पोशाक नहीं थे क्योंकि इंडिया लौट रहे थे, यहाँ पर ठंड होती नहीं उतनी, तो उन्होंने सारा कुछ ड्रेसेज वहीं छोड़ दिए थे।
वहाँ कितना टेम्परेचर चल रहा है अभी?
वहाँ पर अभी कितना भी इस पोजीशन में भी माइनस टेन तो रहता है, लेकिन माइनस ट्वेंटी फाइव तक जाता है नॉर्मली। अभी एक महीना पहले माइनस ट्वेंटी फाइव था। तो अब यहाँ पर वो आ रहे थे, ड्रेसेज उससे लेकर नहीं आए थे। और वहाँ पर स्कूल में उन्होंने जो बच्चे सारे अपने अपने कहीं पर हॉस्टल में, कहीं पर कोई इसमें चले गए, तो उन्होंने कुछ बच्चों को वहाँ पर एकोमोडेट तो किया है, लेकिन बाकी बच्चे यहीं पर आ गए। अब इनके पास में जब एटीएम से कुछ पैसे निकाल लेंगे तो एटीएम से पैसे ख़त्म हो गए थे, और वहाँ पर खाने के सामान भी चाहिए, वो सामान कहाँ से खरीदा, जब पैसे हो तब खरीदा है।
सामान भी महँगा हो गया होगा वहाँ।
सामान महँगे हैं, कहीं पर भी जो चीज़ें थोड़ा सा एक किलोमीटर है कहीं जाना है तो उसके तीन गुना चार गुना चार्जेज जो ले, ले रहे हैं। तो बच्चे बहुत परेशान हैं, हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा हम लोग क्या करें। और ये मेजर कीव में है और ऐसा लग रहा है कि डेनिप्रो में ही रहते तो थोड़ा सा आसानी होती, अब सुरक्षित भी रहते।
सुरक्षित भी रहते।
अब कीव कैपिटल होने के चलते यहाँ अटैक बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। आज मॉर्निंग मॉर्निंग में सुना कि थर्टी सिक्स मिसाइल अटैक हुई है कीव कीव में। तो ये एक ऐसा लग रहा है कि कहाँ पर है।
इसीलिए आप लगातार यहाँ बैठे हुए टीवी पर
हाँ, यहाँ से हाँ, हमने हमने अपने प्राइम मिनिस्टर को मैंने उसमें ऑलरेडी कल डाला, रिक्वेस्ट किया कि ये चार बच्चे हैं किस तरह से।
कल से ही हम टीवी देख देख, कल से ही देख रहे हैं।
ट्वीट किया होगा आपने प्राइम मिनिस्टर को।
हाँ, मैंने पीएमओ का जो साइट है उस पर मैंने डाला कि सर इसमें कुछ मदद कीजिए, हमारे बच्चों को वहाँ से निकलवाइए कहीं पर, या इधर दूसरे पड़ोसी कंट्री के थ्रू या डायरेक्टली यदि ऐसे होता है तो। तो जस्ट ये डाले, हम जस्ट गवर्नमेंट से उम्मीद करते हैं कि हमारी गवर्नमेंट कुछ मदद करेगी और हम बच्चे आराम से सुरक्षित यहाँ पर पहुँच जाए।
उनसे प्रार्थना हमारे बच्चों को।
तो फरीदाबाद, वॉइस ऑफ फरीदाबाद की ओर से हम प्रसाद जी का जो बेटा है, क्या नाम है उसका?
शुभम प्रसाद।
शुभम। शुभम प्रसाद की कुशलता की कामना तो करते ही हैं, साथ ही वो जो साथी बच्चे हैं और तमाम भारतीय नागरिक जो वहाँ फंसे हुए हैं उनके भी मंगल की कामना करते हैं कि वो सकुशल रहें। और भारत सरकार से आग्रह है जितना जल्दी से जल्दी हो सके हमारे इन नागरिकों को, हमारे इन बच्चों को वहाँ से, वहाँ से बात, बात हो रही है आपकी?
एक बार एक बार कोशिश कर रहा हूँ यदि।
जी, अगर बात हो जाएगी तो अभी अभी आपको लाइव सुनवाएँगे कि जी।
हाँ बेटा, अभी आप लोग अभी निकले हैं एम्बेसी के पास में, जस्ट ये शुभम प्रसाद है।
जी।
बाकी आप ही थोड़ा सृष्टि और बाकी लोग को भी थोड़ा सा एक बार साइड में दिखा दीजिए जो आपके साथ चार लोग हैं, ताकि एक बार हो। आ, आ, अभी क्या है वहाँ पर डेवलपमेंट कुछ होने जा रहा है?
नहीं, वहाँ पर नहीं, वहाँ पर कुछ एम्बेसी से कांटेक्ट कुछ हुआ है? एम्बेसी वाले कुछ बोल रहे हैं आपको कि क्या है?
ये, ये बच्चे हैं वहाँ ये देखें थोड़ा सा मैं उनको दीजिए जी।
हाँ ये ये सृष्टि सिंह है।
एम्बेसी में एक लड़का था हमारे पहचान का तो उससे हमने बात किया है तो पता चला है कि वहाँ पे स्कूल में उन लोगों ने एम्बेसी वालों ने ब्लैंकेट भी नहीं दिया था उनको वो रात को ऐसे ही मतलब गुजारे हैं स्कूल के अंदर और सिर्फ दिलासा दे रहे हैं कि हाँ हम कुछ करेंगे और एज सच कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं आई हुई है।
सृष्टि अभी वहाँ अभी वहाँ पर कितना टेम्परेचर है?
अभी यहाँ का टेम्परेचर है तीन से चार डिग्री सेल्सियस।
तीन से चार डिग्री सेल्सियस।
लेकिन हवा की वजह से और
हवा की वजह से और ज़्यादा मतलब ठंड यहाँ पे ज़्यादा है।
एक्चुअल टेम्परेचर इससे ज़्यादा नीचे है।
और फील्स लाइक माइनस थ्री है।
बारिश भी हो रही है उधर में?
माइनस तीन है यहाँ पे feels like
feels like minus three है और बारिश हल्की बारिश हो रही है।
माइनस माइनस तीन टेम्परेचर है।
हाँ।
ओके तो अभी सरकार कोई मदद नहीं कर रही है आपको वहाँ से निकालने के लिए कोई प्रयास नहीं हो रहे हैं?
अभी तक कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं आई है हमारे पास।
ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं आई है आप लोग। आप लोगों का नंबर मोबाइल नंबर ये कॉन्टैक्ट नंबर ये सब है एम्बेसी के पास?
हाँ है।
है।
कल लिया था। Passport number mobile number India का नंबर और यहाँ का नंबर।
चलिए शुभम हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह सरकार के साथ बात करके आपको सकुशल वहाँ से निकालने के लिए प्रयास करें। तो फरीदाबाद आप देखें परिवार लगातार परेशान है और ये तमाम बच्चे भी वहाँ लगातार परेशान हैं। जी इनके मंगल की कामना इनके वहाँ से सकुशल लौटने के लिए प्रार्थना। जी जोड़ेंगे फरीदाबाद आप
आप लोग सकुशल आ जाओ बेटा। बहुत बहुत मिस कर रहे हैं हम लोग।
परेशान है कल से।
हो गया हो गया चलिए। आज ही तो कल आ ही जाएँगे इतना।
जोड़ेंगे फरीदाबाद आपको शहर की ऐसी ही और महत्वपूर्ण खबरों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।